न्यूज़ में आपका स्वागत है। मैं भरत शर्मा पंडवा पलामू से, और आज Marvellous Coaching में पहुंचे हैं। यहाँ के बच्चे जिला में चौथा स्थान लाए हैं, मैट्रिक का रिजल्ट प्रकाशित हुआ है और जिनका नाम शुभम कुमार है। उनसे जानते हैं इनका मेहनत के पीछे श्रेय किसका रहा और इनका मंतव्य क्या है, भविष्य में क्या बनना चाहते और क्या टीम का सहयोग है कि नहीं, इसके साथ ये जानते हैं। चलिए शुरू आपको करवाते हैं। आपका नाम क्या है?
मेरा नाम कुमार मेहता है।
आप जो परसेंटेज प्राप्त है, इसमें अपना मेहनत लगा, कितना मेहनत करते थे आप?
मैं मेहनत करता था, मुझे स्कूल से भी सपोर्ट मिलता, ट्यूशन से भी सपोर्ट मिलता था, Marvellous Coaching से, और मैं अलग से भी कुछ करता था सेल्फ स्टडी।
आपका सबसे फेवरेट सब्जेक्ट कौन सा है?
मेरा फेवरेट सब्जेक्ट दो है, पहला हिस्ट्री और दूसरा फिजिक्स।
अच्छा,
हाँ,
आप भविष्य में बनना चाहते हैं डॉक्टर, इंजीनियर, प्रोफेसर, साइंटिस्ट, क्या बनेंगे?
मैं इंजीनियर बनना चाहता हूँ भविष्य।
इंजीनियर बनना चाहते हैं।
हाँ,
इंजीनियर बनने के लिए आपको कठोर मेहनत करना पड़ेगा। तो क्या आपके साथ जो मार्वेलस की टीम है पूरे आपके
यस, मेरे साथ मार्वेलस टीम पूरा सपोर्ट दे रहे हैं मेरे को। माता पिता
क्लास प्रिपरेशन में पढ़ते पहले सबसे अत्यधिक मोटिवेट आपको करते थे?
ऐसे तो मेरे को सभी टीचर करते थे, ऑल टीचर सपोर्ट में।
अच्छा, हाँ, अभी जो आपसे नीचे जो क्लास में अभी पढ़ रहे हैं जूनियर जो हैं, आपके जो जूनियर हैं, जूनियर क्लास के बच्चे जो हैं, उनको क्या देना चाहेंगे? वे कैसे तैयारी करें कि भविष्य अपना आप ऐसे उज्जवल कर सके और आप ऐसे ही नंबर ला सके?
हाँ, बच्चों को तो केवल ट्यूशन पर डिपेंड नहीं रहना चाहिए, अपने सेल्फ स्टडी करना चाहिए। जो उसको आता है वो मतलब उसको लिख कर देखे, आता है कि वो उतना मतलब टाइम पर उतना काम कर सकता है कि नहीं, उतना बना सकता है। और जो भी उसको नोट से भी मिलता है तो उसको एक बार रिवाइजिंग करे और अपने से भी कुछ नोट्स बनाए।
चलिए आपको एक और स्टूडेंट से मिलवाते हैं, उनका क्या व्यक्तिगत मंतव्य है और किस तरह से सफल हुए हैं, कि इनका श्रेय जाता है, ये उनसे आपको मुलाकात करवाते हैं। आपका नाम क्या है?
रिमझिम कुमारी।
कितना आप परसेंटेज प्राप्त किए हैं?
96.2।
कितना घर पर आप पढ़ती थी?
मतलब हम टाइम दे के नहीं पढ़ते हैं, मतलब जब हाँ, 4 घंटे ओवर हमें।
2 घंटा, 4 घंटा? क्या बनना चाहते हैं भविष्य में, क्या अच्छे है?
सब हम सिविल सर्विस में जाना चाहते हैं।
सिविल सर्विस में जाना चाहते हैं।
यस
आपका जो संस्थान है, जिस संस्थान से आप पढ़े हैं, कितना आपको सहयोग किया?
सर, बहुत सहयोग किया, मोटिवेट भी किए हैं सर, इसको ट्यूशन, इस कोचिंग के सर, Marvellous Coaching के सर।
आप लड़की होते हुए भी इतना अच्छा मार्क्स प्राप्त किए हैं, तो आम जनों के बीच में क्या संदेश देना चाहेंगे?
नहीं, लड़की लड़का का बात नहीं है, सबको पढ़ना चाहिए, पढ़ने का हक सबको है, सबके लिए शिक्षा है।
नहीं, कुछ पेरेंट जो होते हैं लड़कियों को बाहर पढ़ाना नहीं चाहते हैं, उनके लिए आप क्या संदेश देना चाहते हैं? ये भी है बाहर में।
ऐसा नहीं कि लड़के लोग नहीं मतलब बाहर पढ़ाएंगे तो वो पढ़ेंगे नहीं, वो भी उनका नाम रोशन करेंगे। अपने माता पिता को बेटा बेटी में भेद नहीं करना चाहिए, सब खाना चाहिए।
लड़कियां हर क्षेत्र में हैं, कार्यरत हैं, डॉक्टर हैं, प्रोफेसर हैं, इंजीनियर हैं, साइंटिस्ट भी हैं, तो आप मुख्य रूप से क्या संदेश देना चाहती हैं?
लड़कियों के लिए?
लड़कियों को किसी भी चीज़ पे ये नहीं सोचना चाहिए कि हम लड़की हम नहीं कर सकते, हम सब कुछ कर सकते हैं। हम लोग को पढ़ना चाहिए, अपने अगर माँ बाप मना करे तो उन्हें मनाना चाहिए कि हमें पढ़ना है।
चलिए, क्या आपके जैसे और लड़कियां नंबर ला सकती हैं, उनको हौसला प्राप्त करना चाहिए?
सबसे पहले उनके माता पिता उन्हें हौसला दे, सबको ही नंबर ला सकता है, बस मेहनत की ज़रूरी है।
चलिए, अब जो संस्थान के जो डायरेक्टर हैं, जिनका श्रेय जाता है इनका नंबर लाने में और इनको मेहनत आने में, उनसे बात करते हैं और आपको मुलाकात करवाते हैं। बच्चों को क्या संदेश चाहिए जो नंबर प्राप्त किए हैं और आन लाए हैं चौथा जी, तो कैसे ये हुआ और मेहनत करना चाहिए, क्या सभी बच्चे सक्सेस हो सकते हैं अपने जीवन में, क्या कहेंगे आप?
मैं तो सबसे पहले जितने भी इस कोचिंग से बच्चे टॉपर किए, जो राज्य में जो हम बच्चे को हमेशा बोलते रहते थे कि मुझे राज्य में टॉपर बनाओ, मुझे की टॉपर बनने की ख्वाहिश है। 2007 से हम मेहनत कर रहे हैं और इस बार मेरे दो बच्चे शुभम कुमार जो राज्य में पंचवां स्थान प्राप्त किया, रिमझिम कुमारी राज्य में 10वां स्थान और जिला में रिमझिम कुमारी 8वां स्थान और शुभम कुमार चौथा स्थान। मुझे ये दोनों बच्चे और जो कोचिंग से जितने भी बच्चे पास हुए हैं वो 90+ मार्क्स लाए हैं। मुझे बहुत गर्व है और मैं इन सभी बच्चों को संदेश देना चाहता हूं कि आपको जिस प्रकार के सहयोग की ज़रूरत हो मुझसे सहयोग लें और आप अपने क्षेत्र में बेहतरीन प्रदर्शन करें, ताकि मार्वेलस का जो झंडा है वह राज्य में जो फहरा है उस प्रकार से कंपटीशन में विभिन्न क्षेत्रों में फहरता रहे।
रामानुज सर, आपसे एक और क्वेश्चन करना चाहता हूँ। बच्चों को कैसा संस्था चुनना चाहिए, कैसे जाने कि हम हमारे लिए संस्था एकदम एक्चुअल है और हमारे भविष्य के लिए सार्थक है?
उस संस्था से बच्चों जुड़ना चाहिए जहाँ की टीचर बच्चे के लिए काफ़ी लेबोरियस होते हैं। यदि वो संस्था बच्चा चुनता है तो वहाँ से बच्चा बहुत बेहतर कर सकता है और वहाँ से अपना लाइफ करियर को बना सकता है। बच्चे के माइंड में बहुत कुछ होता है कि बहुत बड़ा बड़ा कोचिंग है, हम वहाँ जाएंगे तो बहुत अच्छा कर सकते हैं, परंतु जो निम्न स्तर की भी कोचिंग है, यदि बच्चा को विश्वास रहे कि हम वहाँ से करेंगे तो राज्य में स्टेट टॉपर में नाम आ सकता है। जैसा आपका एग्जाम्पल marvellous coaching है।
रामानुज सर, आप निदेशक हैं, आपसे एक और सवाल मैं करना चाहता हूँ। अगर कोई गरीब परिवार का बच्चा है, अगर आपसे जुड़ कर रहना चाहता है, पढ़ना चाहता है, तो क्या आप फ्री ऑफ कॉस्ट सेवा दे सकते हैं?
हमारे पास जैसे आपको विकलांग हो गए, दिव्यांग हो गए, जो गरीब बच्चे हैं, जो अनाथ हैं, ऐसे बच्चों को हम निःशुल्क शिक्षा देते हैं।
और हमारे बीच में बच्चों का रुझान इसलिए रहता है क्योंकि बच्चे के गार्जियंस और बच्चे के साथ तालमेल करके हम लोग शिक्षा देते हैं। और यहाँ पर पैसा है तब भी, नहीं पैसा है तब भी बच्चा पढ़ेगा, नाम रोशन करेगा, अपना भी करेगा, मेरा भी करेगा, Marvellous Coaching का भी करेगा।
रामानुज सर, आधुनिक युग में यंत्र का युग है, इसे कहा जाता है यंत्रों का युग कहा जाता है, तो अपनी पढ़ाई को आप इस युग से कैसे तालमेल बना के रखते हैं या कैसे बनाना चाहते हैं भविष्य तक?
जो यहाँ पर अभी शिक्षा हमारा कोचिंग में चल रहा है, पहले में डिजिटल व्यवस्था नहीं था, अब इस कोचिंग में डिजिटल भी हो गया है। यहाँ पर सीसीटीवी कैमरा की भी व्यवस्था हम लोग कर चुके हैं और में कंप्यूटर से सारे बच्चों को हम लोग जोड़ दिए, कंप्यूटर की शिक्षा हो गया, चाहे जिस प्रकार के आईएससी के लेकर के जितने भी तरह के सब्जेक्ट हैं, वह सब्जेक्ट के लिए कभी बच्चों को बाहर नहीं जाना है। आपको पहला क्लास से लेकर के 10+2 कंपटीशन तक का संपूर्ण व्यवस्था Marvellous Coaching कर रहा है और अपने क्षेत्र में विभिन्न रिजल्टों से प्रदर्शन करते हुए आगे बढ़ रहा है, जैसा कि आप लोग जान रहे हैं।
चलिए एक और स्टूडेंट से आपको मिलवाते हैं। हालांकि ये गरीब परिवार से बिलोंग करते हैं, लेकिन गरीबी इनको कभी सताया नहीं और हौसला इनका मजबूत था। ये 12th में बहुत अच्छा परसेंटेज लाए हैं और क्या संदेश देना चाहते हैं, चलिए आपके समक्ष हैं। जरा नाम बताइए अपना।
मेरा नाम मिथिलेश कुमार पासवान है।
आप कितना परसेंटेज लाए हैं
मैं 90.6% प्राप्त किया हूँ।
साइंस में?
यस।
तो आप क्या संदेश देना चाहेंगे, कैसे अभी के स्टूडेंट को कैसे तैयारी करना चाहिए, कैसे पढ़ना चाहिए घर पर, और संस्था से क्या जुड़ना 100% सही है या फिर सिंगल घर पर भी पढ़ सकता है?
मैं इस न्यूज़ चैनल के माध्यम से संदेश देना चाहता हूँ कि सभी बच्चे और जो पढ़ाई कर रहे हैं वो संस्था से जुड़कर भी, संस्था से तो जुड़ना ही होगा और घर घर पर भी अपना मेहनत करना होगा, जिससे वो अच्छा मुकाम तक हासिल कर सकते हैं। और जो स्टूडेंट मेहनत करते हैं उसी का सफल हो पाते हैं। संस्था से भी जुड़ना बहुत अच्छी बात है। घर पर तो अकेले नहीं कामयाब हो सकते हैं, संस्था से जुड़ना ज़रूरी है।
चलिए, आपका मुख्य लक्ष्य क्या है जीवन में? जो हर स्टूडेंट का कुछ ना कुछ लक्ष्य होता है, इसीलिए तैयारी, पढ़ाई और सब कुछ होता है, तो आपका क्या लक्ष्य है और उसको प्रदर्शित कीजिए। आप
मैं अपने जीवन में शिक्षक बनना चाहता हूँ।
शिक्षक बन के समाज को क्या संदेश देना चाहते हैं और कैसे समाज को बदलिएगा?
शिक्षक बन के हम अपने जीवन में हर समाज को जागृत करेंगे और सभी स्टूडेंट को शिक्षित करेंगे।
आप 90 पॉइंट समथिंग ISC में लाए हैं, तो श्रेय किसका जाता है और कितना मेहनत किए थे?
हमारा इस मुकाम का श्रेय हमारे कोचिंग परिवार Marvellous Coaching को, मेरे गार्जियन माता पिता और मेरे मामा मौसी जितना भी हैं मुझे बहुत मदद किए थे, इसीलिए हमारा श्रेय इन सभी को जाता है।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद सभी को।